हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। भारत विरोधी erdogan को बहुत बड़ा झटका लगा है, जहां पे इसी महीने के एक तारीख को Turkey में म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन चुनाव के रिजल्ट आते हैं, जहां पे erdogan के पॉलिटिकल पार्टी के जो कैंडिडेट्स हैं वो इक्कीस साल के बाद या लगभग इक्कीस साल के बाद हार का मुंह देखना पड़ता है। अब ये सुन के ये लग सकता है कि आखिर में इसमें कौन सी बड़ी चीज थी, ये तो महज एक म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का चुनाव था। लेकिन ये बड़ी बात है क्योंकि erdogan को ये उम्मीद नहीं था कि उनके कैंडिडेट्स हार जाएंगे। अगर आपके पास पर्याप्त समय है तो आप इस इलेक्शन से रिलेटेड आर्टिकल्स को जाके पढ़ें, बहुत कुछ आपको कॉमन देखने को और सुनने को मिलेगा, जहां पे चाहे पॉलिटिकल पार्टीज Turkey के हो, रशिया के हो या भारत के हो, उन सभी का जो बिहेवियर होता है वो मोर और लेस एक ही जैसा होता है। अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी बहुत दिनों तक अगर सत्ता में रह जाते हैं तो उनको ऐसा लगता है कि पूरा गवर्नमेंट का जो मशीनरी है वो उनका पर्सनल प्रॉपर्टी है। और अगर आपके पास पर्याप्त समय नहीं है तो आप इस वीडियो को देखें और फिर आप खुद से कैलकुलेट या खुद से आप एनालाइज कर सकेंगे कि किस तरीके से जो पॉलिटिशियन या पॉलिटिकल पार्टीज होते हैं उनका बिहेवियर मोर और लेस कॉमन होता है। इस वीडियो में हम और भी कुछ जानेंगे, मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये मैंने स्क्रीनशॉट लिया है business standard dot com news portal का, जिसको कि आप खुद से भी जाके एक्सेस कर सकते हैं। अगर आप इस वीडियो को पॉज करके इस स्क्रीनशॉट को अगर आप पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि जो हमें मीडिया में दिखता है या जो दिखाया जाता है वो सब सही नहीं होता है। हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक जो मीडिया है उसको मैनेज किया जा सकता है। ऐसा ही कुछ देखने को मिला है Turkey में erdogan के लिए, क्योंकि ये इक्कीस साल से सत्ता में है तो बहुत सारे जो अलग-अलग डिपार्टमेंट्स हैं उसमें erdogan ने अपने ही लोगों को डायरेक्टली और इनडायरेक्ट तरीके से रिक्रूट कर रखा है। एज ए रिजल्ट क्या हुआ कि मीडिया में इस तरीके से erdogan को दिखाया जाता है कि जैसे कि erdogan एक बहुत ही बड़े जियोपॉलिटिकल लीडर हैं और खास करके ये मुस्लिम वर्ल्ड को लीड कर सकते हैं। जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि ईरान हो गया, Turkey हो गया, सऊदी अरेबिया हो गया, इन सब में आपस में ऑलमोस्ट हर वक्त एक क्लैश रहता है जिसमें ये सभी लोग ये कोशिश करते हैं कि ये मुस्लिम वर्ल्ड का अपने आप को लीडर प्रेजेंट कर सकें। चाहे Turkey में गवर्नमेंट न्यूज पोर्टल हो या कोई इंडिपेंडेंट न्यूज पोर्टल हो, कहीं ना कहीं उन सभी को इनडायरेक्ट तरीके से ये बताया गया कि आपको कोई भी ऐसा न्यूज पब्लिश या ब्रॉडकास्ट नहीं करना है जो सरकार के खिलाफ रहे या कहीं से भी सरकार के काम के ऊपर सवाल उठाता हो। और उसके बाद अगर हम एक बहुत ही कॉमन साइकोलॉजी समझे एडवर्टीजमेंट का, तो उसमें क्या होता है, तो बार-बार किसी प्रोडक्ट को हमें बार-बार दिखाया जाता है जिससे कि हम कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली ये कन्विंस हो जाते हैं कि ये जो प्रोडक्ट हमें दिखाया जा रहा है ये प्रोडक्ट काफी अच्छा है। वैसा ही कुछ किया जा रहा है erdogan के लिए भी Turkey में, जहां पे जो मैक्सिमम ड्यूरेशन है या जो कह लें कि मेजॉरिटी ऑफ टाइम वहां के टेलीविजन में सिर्फ और सिर्फ एर्दोगान को ही दिखाया जाता है और कुछ इस तरीके से Turkey को दिखाया जाता है कि Turkey दुनिया में एक एग्जाम्पल है, जहां के जो रोड्स हो गए या एयरपोर्ट्स हो गए उसके मैच का कहीं पे भी कोई कोई और दूसरे देश में रोड या एयरपोर्ट्स नहीं है। साथ में अगर आप इस लाइन को पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि ऑलमोस्ट जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होते हैं वो एक आम जनता मान के चलता है कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो सवाल जवाब हैं उसको किसी भी तरीके से मैनेज नहीं किया गया है। लेकिन Turkey में ठीक इसके विपरीत हो रहे हैं। सिर्फ मैं Turkey का ही बात नहीं करूंगा, ऑलमोस्ट आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट सभी डेमोक्रेटिक कंट्री में मोर और लेस ऐसा ही हो रहा है, जहां पे कुछ पॉलिटिशियंस या कुछ पॉलिटिकल पार्टीज उस पूरे मशीनरी को हाईजैक कर लेते हैं और इस तरीके से दिखाते हैं कि सब चीज सही चल रहा है। उसके बाद क्योंकि एर्दोगान को ये दिखाना है कि वो मुस्लिम वर्ल्ड के मसीहा हैं और मुस्लिम वर्ल्ड को वो लीड कर सकते हैं, तो कहीं ना कहीं उनको ये भी दिखाना है कि वो इस्लाम रिलीजन के काफी करीब हैं और इस्लाम को जो फॉलो करते हैं वैसे लोग एर्दोगान को काफी पसंद आते हैं। कितनी बार ऐसा होता है कि किसी भी देश को अगर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट या टूरिस्ट को अगर अपने देश में बुलाना होता है तो वो कोशिश करते हैं ये दिखाने का, ये जताने का कि उनका देश जो है वो एक सेकुलर देश है जहां पे सभी रिलीजन के जो लोग हैं उनको एक समान ट्रीटमेंट मिलता है। तो इसी में क्या होता है कि जो प्रीवियस रिजीम होते हैं एर्दोगान से पहले, यानी कि Republican People's Party जिनकी इस म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन चुनाव में जिनकी जीत हुई है, तो वो लोग क्या करते हैं कि कुछ थोड़े से एग्रेसिव तरीके से ये प्रिटेंड करना शुरू कर देते हैं कि उनकी जो पार्टी है वो काफी सेकुलर है। तो उसी बीच क्या होता है कि बहुत सारे Turkey में जो रिलीजियस स्कॉलर्स होते हैं वो काफी खफा हो जाते हैं Republican People's Party के कामकाज से। तो इन्हीं सब चीजों का जो एर्दोगान है वो बेनिफिट उठाते हैं, अपना एक इमेज को इस तरीके से प्रमोट करते हैं जहां पे वो ये बताते हैं कि वो काफी कंसर्न्ड है इस्लाम से और जिस तरीके से Turkey में जबरदस्ती के सेकुलरिज्म को थोपा जा रहा है। उसके बाद पिछले साल Turkey और सीरिया में एक बहुत ही जबरदस्त तरीके से अर्थक्वेक आया था, जहां पे भारत सबसे पहला देश था जो Turkey को मदद पहुंचाता है, यानी कि हमारे जो एनडीआरएफ की टीम है वो जाते हैं Turkey मदद पहुंचाने के लिए। लेकिन मल्टीपल टाइम्स ऐसे देखे गए हैं जहां पे एर्दोगान बढ़ चढ़कर यूनाइटेड नेशंस में या यूं कह ले कि अलग अलग इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स पे वो कश्मीर का इशू को वो उठाते रहते हैं। तो इन अ वे अगर हम ये कहें कि ये जो एर्दोगान का डिफीट हुआ है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन चुनाव में वो सही हुआ है भारत के पर्सपेक्टिव से, तो हम गलत नहीं रहेंगे। एक चीज का और ध्यान रखिए कि अगर दो देशों के बीच में रिलेशंस तभी अच्छे होते हैं या एटलीस्ट ट्राई किया जाता है जब वहां पे सत्ता परिवर्तन होता है। जैसे कि अभी भारत और चाइना के बीच में एक एग्रेसिव या यूं कह ले कि बहुत ही टेंस सिचुएशन है, तो जब तक कि भारत में या चाइना में सत्ता परिवर्तन नहीं होगा, कोई नए लीडर्स अपॉइंट या इलेक्ट होके नहीं आएंगे, तब तक हम समझ सकते हैं कि मोर और लेस जो सिचुएशन है भारत और चाइना के बीच में वो ऐसा ही बन के रहेगा। या तो अगर सत्ता परिवर्तन होगा तो जो रिलेशन है वो और भी खराब होगा, या हम उम्मीद कर सकते हैं कि वो रिलेशन और भी अच्छा होगा। Turkey में भी प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, जहां पे 2023 में Turkey में चुनाव होते हैं और एर्दोगान जीत के आते हैं, और 2024 में Turkey में म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का चुनाव होता है जहां पे इनके जो कैंडिडेट्स है वो हार जाते हैं। और वैसे एक्सपर्ट्स जिनको अच्छी समझ है Turkey के बारे में, वो ये कहते हैं कि ये इतना बड़ा डिफीट था कि एर्दोगान इसको डाइजेस्ट नहीं कर पाए और कहीं ना कहीं ये बता रहा है कि जो Turkey के लोग हैं वो काफी खफा हो गए हैं एर्दोगान से। जैसा कि कमोबेश देखा जाता है कि सभी देश में बड़े पैमाने पे दो ही opposition पार्टीज होते हैं, वैसे ही देखा जा रहा है Turkey में भी। एक तो एर्दोगान जिस पॉलिटिकल पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं उसका नाम है Justice and Development Party, और जिनकी जीत हुई है इस म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन चुनाव में उनका नाम है Republican People's Party. इसको हम ये भी समझ लें कि जो Justice Development Party है ये एक राइट विंग पार्टी है और Republican People's Party एक लेफ्ट ओरिएंटेड पार्टी है, जहां पे टोटल 81 प्रोविंसेस में चुनाव हुए थे और इनका जो अपोजिशन है, कहने का मतलब है कि जो एर्दोगान के opposition party है Republican People's Party, ये 36 सीट्स जीत के आते हैं। अब ये नंबर सुनकर लग सकता है कि इसमें कौन सी बड़ी चीज है। तो इनका जो opposition party है यानी कि Republican People's Party, ये जहां पे जीते हैं ये उन सब एरियाज में जीते हैं जो डेंसली पॉपुलेटेड है, और हम ये कह सकते हैं कि जिस एरिया में जीता गया है ये मोर और लेस Turkey का जो माइंडसेट है या जो व्यू है, यानी कि जो पॉलिटिकल व्यू है उसको रिप्रेजेंट करते हैं। पांच जो Turkey के बड़े बड़े शहर हैं उसमें से Istanbul है, Ankara है, Antalya है, ये सब कुछ वो एरियाज है जिनका एक हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस भी है। Istanbul कहने की जरूरत नहीं है कि ये एक बहुत ही बड़ा टूरिस्ट स्पॉट है, Ankara कैपिटल है Turkey का। तो मोर और लेस इन सब जगहों पे हारने का मतलब ये होता है कि लोग बता रहे हैं कि जो करंट रिजीम है उनसे वो लोग काफी खफा हैं, क्योंकि Turkey एक प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है और यहाँ पे भी हर पांच साल में चुनाव होते हैं। तो जो चुनाव 2019 में हुए थे, यानी कि जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के चुनाव 2019 में हुए थे, उसमें जो एर्दोगान की पॉलिटिकल पार्टी है उनका परफॉर्मेंस अच्छा था, लेकिन उसी के कंपैरिजन में अगर आप इस साल देखेंगे तो परफॉर्मेंस जो है वो काफी घटा है। और जैसे ही इस चुनाव का रिजल्ट आता है वैसे ही एर्दोगान काफी शॉक में चले जाते हैं और साथ में उनके कुछ स्टेटमेंट्स भी आते हैं जहां पे वो ये कहते हैं कि उनको अपने पॉलिटिकल पार्टी के जो कामकाज है उसको देखना पड़ेगा और उसे काफी क्रिटिसाइज करना पड़ेगा, क्योंकि अगर वो क्रिटिसाइज या उसको अगर क्वेश्चन नहीं करेंगे तो मोस्ट प्रोबेबली जो 2028 में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होने वाले हैं उसमें भी ये हार जाएंगे या इनकी पार्टी जीत के नहीं आ पाएगी। इनका नाम एकरम है और इस वक्त ये Turkey में काफी फेमस लीडर हो गए हैं और ये डायरेक्ट कॉम्पिटिटर बन गए हैं एर्दोगान के या इनका जो पॉलिटिकल पार्टी है उसका। और मैसिव सपोर्ट Turkey में देखने को मिला, खास करके Ankara या Istanbul की हम बात करें तो। मोर और लेस सभी देशों में म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के चुनाव का जो हाईएस्ट पोस्ट होता है वो मेयर का होता है। तो इकरम बनने वाले हैं Istanbul का नए मेयर। और Istanbul का इंपॉर्टेंस हम इसी बात से समझ सकते हैं कि पूरे Turkey का अप्रॉक्सीमेटली 30% जो जीडीपी है वो Istanbul से ही आता है, क्योंकि वो एक टूरिस्ट स्पॉट भी है और मोर और लेस वहां पे फॉरेन मीडियाज का या फॉरेनर्स का काफी वहां पे हुजूम रहता है। तो इस लिहाज से भी जो फोकस है वो एर्दोगान से हट के उनके जो अपोजिशन है उसके ऊपर जाने वाला है। और जो इकरम का विनिंग परसेंटेज है या जो विनिंग मार्जिन है वो इतना ज़्यादा है कि 40 सालों में इतने बड़े मार्जिन से कोई भी नहीं जीता था। मोर और लेस इन पांचों सिटीज़ में जो चुनाव हुए हैं, जो उसके रिजल्ट आए हैं, ये ऑलमोस्ट जो Turkey का मूड है या जो वहाँ के लोगों का जो एक सोच है उसको रिप्रेजेंट करता है। तो इस लिहाज से भी ये चुनाव का रिजल्ट काफी डिसाइसिव हो गया। अब अगर चुनाव में हार हुआ है तो कहीं ना कहीं इसके कुछ अपने वजह भी होंगे। तो नॉर्मली कहीं पे भी अगर लोग किसी पॉलिटिकल पार्टी को इतना ज्यादा जब रिजेक्ट करते हैं तो उसका एक सिंगल मोस्ट रीजन हम समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं इकोनॉमी होती है। वैसे ही देखा गया है Turkey में, जहां पे इन्फ्लेशन हम कह सकते हैं कि अप्रोक्सीमेटली 100% वहां पे इन्फ्लेशन पहुंच गया है। मतलब कि अगर भारत में कोई दूध का पैकेट अगर 60 रुपए का मिलता है तो वो सीधे 120 रुपए का हो गया। और इसके बारे में ये कहा जाता है कि erdogan ने या इनके जो पॉलिटिकल पार्टी में जो लीडर्स हैं, सभी पॉलिटिकल लीडर्स erdogan के करीबी हैं। मतलब ये हुआ कि इतने रिस्पॉन्सिबल पोजीशन में बैठने के लिए लोगों के पास पर्याप्त एक्सपीरियंस होना चाहिए, पर्याप्त नॉलेज होना चाहिए इकोनॉमी को संभालने के लिए। लेकिन मोर और लेस बहुत सारे ऐसे इकोनॉमिक डिसीजंस लिए गए हैं बीते खास करके पांच सालों में, जिसके वजह से जो Turkey का जो इन्फ्लेशन है वो 100% पहुंच गया, हाउसिंग की कीमत बढ़ गई, या यूं समझ ले कि जो एक बेसिक सर्वाइवल का चीज होता है किसी भी ह्यूमन बीइंग के लिए वो काफी महंगा हो गया। और अगर आप थोड़ा सा इतिहास में जाएंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि कहीं पे भी अगर सिविल वॉर हुए हैं या वैसा कोई सिचुएशन हुआ है तो उसके पीछे इकोनॉमी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। इसीलिए भी जो सरकारें होती हैं वो ये कोशिश करते हैं कि वो कुछ फ्री के अनाज हो गए या जो बेसिक नीड्स होते हैं ह्यूमन बीइंग के उसको दिया जाए, ताकि जनता विद्रोह करने के लिए सड़कों पे ना उतरे। तो भले ये चुनाव Turkey में हुआ, भले ये चुनाव एक muncipal election था, लेकिन यहाँ के जो पैटर्न थे मोर और लेस यही पैटर्न हम देख सकते हैं किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में, जहां पे अगर लीडर्स बहुत सालों तक सत्ता में बने रहते हैं तो वो कॉमन जनता से काफी डिस्कनेक्ट हो जाते हैं और उनको लगता है कि सब चीज सही चल रहा है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.